Hello friends, julikitchen hindi में आपका स्वागत है और आज हम आपको बताने जा रहे हैं गेहूँ के आटे से cake बनाने की रेसिपी। तो ये जो atta cake है ये बहुत ही सॉफ्ट एंड बहुत ही स्पंजी बनता है और साथ में ये हेल्दी भी होता है। तो इस cake की रेसिपी को देखने के लिए आप मेरा पूरा वीडियो वॉच करें, तभी आपको स्टेप बाय स्टेप समझ में आएगा हमने इसे कैसे बनाया है। और जो भी मैंने इसमें इंग्रेडिएंट यूज़ किया है, I hope कि वो सारे इंग्रेडिएंट आपकी किचन में ईजिली अवेलेबल होगा। तो चलिए इसको रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं। तो इससे पहले आप अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन है उसको भी हिट कर लीजिए ताकि आपको मेरा सारा वीडियो मिलता रहे सबसे पहले आपको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक कुकर को गैस पे चढ़ाएंगे और इसमें आधा के जी नमक हमने ऐड किया है। तो इस तरीके से नमक ऐड कर देंगे। नमक हमने पहले भी यूज़ कर लिया है दो तीन बार, तो इस नमक को भी हम ऐड कर सकते हैं। तो नमक को अच्छे से स्प्रेड कर दीजिए और तब तक हम cake का बैटर रेडी कर लेते हैं इधर। और अब हमने यहाँ पे एक ग्राइंडर जार लिया है। तो ग्राइंडर जार में हम डेढ़ सौ ग्राम आटा ले रहे हैं। तो आटा को हमने दो बार अच्छे से चलनी से चाल लिया है ताकि हमारा cake सॉफ्ट और स्पंजी बने। तो ऐड कर देंगे इसमें। और चार चम्मच चीनी यूज़ कर रहे हैं। तो चीनी हमने अपने अकॉर्डिंग लिया है मीठा के हिसाब से, तो आप अपने हिसाब से चीनी यूज़ कीजिए। रिफाइंड हमने आधा कप लिया है, आप यहाँ पे घी भी यूज़ कर सकते हैं। आधा कप दही लेंगे हम यहाँ पे, दही नॉर्मल है। एक चम्मच हम वेनिला एसेंस लिए हैं, तो आप यहाँ इलायची पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हमने तीन सौ एम एल नॉर्मल दूध यूज़ किया है। तो दूध को हम थोड़ा थोड़ा डालेंगे और ग्राइंड कर लेंगे इसको हम, और अच्छे से हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं। और ये देखिए हमने ग्राइंड कर लिया है। तो इसमें हमारा टोटल तीन सौ एम एल दूध लग चुका है। तो ये जो बैटर है बिल्कुल बन के रेडी हो गया। यहाँ पर हमने cake के बैटर को बर्तन में निकाल लिया है। तो थोड़ा सा फेंट लेंगे इसको। और अब हम डालेंगे थोड़ा सा टूटी फ्रूटी। तो टूटी फ्रूटी आपके पास अगर अवेलेबल नहीं है तो आप इसमें नट्स यूज़ कीजिए, काजू या फिर बादाम कुछ भी। तो इस तरीके से हमने डाल दिया है, थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे इसको। और अब हम डालेंगे एक चम्मच बेकिंग पाउडर, आधी छोटी चम्मच खाने वाला सोडा यूज़ कर रहे हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद इसको हम तुरंत बेक करने के लिए लगाएंगे ताकि हमारा जो ये बैटर है वो ख़राब ना हो। तो इस तरीके से एक मिनट तक इसको मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमारा मिक्स हो चुका है। अब हम चलते हैं अगले प्रोसेस में। तो यहाँ पे हमने एक बर्तन लिया है इस तरह का। तो बर्तन में अब हम अच्छे से घी लगा देंगे या तेल। तो यहाँ पे हमने एक चम्मच घी लिया है, तो आप यहाँ पे ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। तो अच्छे से इसको हम हाथ से ही या फिर ब्रश से आप अच्छे से इसको ग्रीस कर लीजिए सेंटर में और चारों कॉर्नर में। तो यहाँ पे हमने ग्रीस कर लिया है। तो अब हम डालेंगे एक बटर पेपर। अगर बटर पेपर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप इसके बेस पे थोड़ा सा मैदा स्प्रिंग कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने बटर पेपर लगा दिया है। और अब हम डालेंगे इसमें बैटर। बैटर को हम अच्छे से डाल देंगे सारे बैटर को। तो याद रहे बैटर हमें आधा डालना है ताकि हमारा जो cake है वो फूलेगा, तो ये इसके लिए स्पेस चाहिए हमें। तो इस तरीके से हमने इसमें आधा बैटर डाल लिया है, इतना ही हमने बनाया था। अब हम डालेंगे थोड़ा सा नट्स, मीन्स कि काजू।
थोड़ा सा टूटी फ्रूटी ऐड कर देंगे ऊपर पे सजाने के लिए। ये देखिए, तो यहाँ पर हमारा नमक गर्म हो चुका है। तो हम कुकर को आराम से नीचे उतार लेंगे। ये बहुत ज़्यादा गर्म है इसीलिए तो इसको आराम से नीचे हम उतार लिए। और अब हम डालेंगे इसमें cake का जो हमारा बर्तन है उसको अच्छे से हम सेट कर दिए हैं। ये देखिए, थोड़ा आराम से सेट कीजिए, नहीं तो पक सकते हैं, जल सकते हैं इसलिए। और कुकर, अब हम कुकर का ढक्कन लगाएंगे। तो ढक्कन में हमने सीटी और रबर यूज़ नहीं किया है। अब हम ढक्कन बंद कर देंगे। अब हम चढ़ाएंगे इसको गैस पे और लो फ्लेम पे इसको हम 40 मिनट तक पकाएंगे, क्योंकि हमने यहाँ स्टैंड नहीं यूज़ किया है। और यहाँ पर हमारा 40 मिनट कंप्लीट हो रहा है। तो अब हम गैस को बंद करेंगे और कुकर को हम धीरे से नीचे उतार लेंगे। कुकर बहुत ज़्यादा हीट है इसलिए आराम से। तो अब हम नीचे उतार लिए हैं इसको, तो ढक्कन खोल देंगे। ये देखिए हमने ढक्कन खोल लिया है। तो cake हमारा देखो कितना अच्छा बना है, आप देख सकते हैं। तो और अब हम इसको चेक कर लेते हैं चम्मच डाल के कि cake हमारा पका है या नहीं। तो हम चम्मच को डाल के देख लेते हैं। ये देखिए हमारा चम्मच क्लीन आ रहा है, इसका मतलब है cake पक चुका है। और अब हम यहाँ पे चाकू के हेल्प से इसके जो एजेज हैं, इसके जो कॉर्नर हैं, इसको अच्छे से हम क्लीन कर लेंगे ताकि हमारा cake जो है वो ईजिली बाहर आ सके। तो अच्छे से साफ़ कर लेंगे इसको। और यहाँ पर हमने एजेस को क्लीन कर लिया है। तो अब हम इस पर एक ढक्कन रख देंगे। इस तरीके से एक ढक्कन रख के इसको वापस से हम पलट लेंगे, थोड़ा सा टैप कर लेंगे इसको। और यहाँ पर हमने वापस से प्लेट में cake को पलट लिया है, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर लेते हैं, ये ऑप्शनल है। तो यहाँ पे हम नारियल का थोड़ा सा बुरादा लिए हुए हैं, तो इसको हम अच्छे से सजा लेते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमने cake को डेकोरेट कर लिया है। तो हमारा डेकोरेशन वाला काम ख़त्म हो रहा है यहाँ पे। और ये देख सकते हैं आप कितना अमेजिंग डेकोरेट किया है हमने। तो आप भी इसी तरीके से गेहूं के आटे से cake बना के घर में डेकोरेट करके अपने बच्चे का बर्थडे पार्टी या फिर कोई भी फंक्शन को सेलिब्रेट कर सकते हैं। और ये cake हेल्दी भी होता है, ये तो आपको भी पता है। तो घर पे रहिए और इसी तरीके से आप cake को बनाइए, एंजॉय कीजिए अपने बच्चे अपनी फैमिली के साथ। अब हम आपको थोड़ा सा कट करके भी दिखा देते हैं। तो ये हमने स्लाइसेस में इसको कट कर लिया है, ये देख सकते हैं आप, हम इसको अच्छे से कट कर रहे हैं। और इसका जो स्लाइसेस है वो भी बहुत ही अमेजिंग होगा। अंदर का जो टेक्सचर है बहुत ही अच्छे से पका भी है। ये देखिए कितना अच्छा स्लाइस कटा है और अंदर का टेक्सचर देखिए आप इसका, ये देखिए अंदर से कितना अच्छा लग रहा है देखने से। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आज की रेसिपी आपको मेरी अच्छी लगी तो मेरे video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।